Dear students, welcome to my YouTube channel. Dear students, mass spectrometry हम डिफरेंट क्लासेस का फ्रेगमेंटेशन पैटर्न डिस्कस कर रहे हैं। हमने इससे पहले लेक्चर नंबर 33 में fragmentation pattern of amides discuss किया था। आज के लेक्चर में हम fragmentation pattern of nitriles discuss करेंगे कि मास स्पेक्ट्रोमेट्री में जब हम इलेक्ट्रॉन की बम्बार्डमेंट करके फ्रेगमेंटेशन करते हैं नाइट्राइल्स की, तो हमें किस तरह के सिग्नल्स मिलते हैं, किस तरह के फ्रेगमेंट मिलते हैं, उनकी मैस टू चार्ज वैल्यूज क्या होती हैं। नाइट्राइल्स एक्चुअली सी एन जो फंक्शनल ग्रुप होता है उसको नाइट्राइल फंक्शनल ग्रुप कहते हैं, R C triple bond N को। This is nitrile और सायनाइड। अब ये एलिफेटिक भी हो सकते हैं, एरोमेटिक भी, यानी ये जो आर ग्रुप है ये आर ग्रुप कोई भी अल्काइल ग्रुप हो सकता है या कोई अराइल ग्रुप भी हो सकता है। अगर आर ग्रुप अल्काइल ग्रुप है सिंपली तो ये एलिफेटिक नाइट्राइल होंगे। अगर यहाँ पर ए आर ग्रुप आ जाएगा अराइल ग्रुप तो ये एरोमेटिक नाइट्राइल होंगे। जो एलिफेटिक नाइट्राइल्स होते हैं उनकी जो Molecular ion peak है वो बहुत वीक, यानी इतनी वीक होती है कि वो ऑब्जर्व ही नहीं होती, मास स्पेक्ट्रम में अपीयर ही नहीं होती। तो एलिफेटिक नाइट्राइल्स में बहुत वीक सी पीक आती है जो कि Molecular ion peak होती है, या ये पीक अपीयर ही नहीं होती, यानी फ्रेगमेंटेशन बहुत ज्यादा होती है। जबकि एरोमेटिक नाइट्राइल्स में ये बड़ी सिग्निफिकेंट और प्रोमिनेंट पीक आती है नाइट्राइल्स में। तो एलिफेटिक में वीक या होगी नहीं, एब्सेंट होगी। एरोमेटिक में बड़ी स्ट्रॉन्ग पीक आएगी एरोमेटिक नाइट्राइल्स की। अब इनमें डिफरेंट जो पीक्स आती हैं, एक पीक आती है लॉस ऑफ हाइड्रोजन की वजह से, यानी जो सी एन ग्रुप है, सी एन ग्रुप के जो बिल्कुल साथ वाला कार्बन होता है, जैसे फॉर एग्जांपल ये हमारे पास आर सी एच टू और उसके बाद सी एन है, ये जो हमारे पास सायनाइड है, नाइट्राइल फंक्शनल ग्रुप है, इसके साथ ये जो अल्फा कार्बन है ये वाला हाइड्रोजन यहाँ से शिफ्ट हो जाता है। ये हाइड्रोजन जब जहां से निकलेगा तो यहाँ रह जाएगा सी एच और फिर ये बन जाएगा डबल बॉन्ड सी और ये आ जाएगा डबल बॉन्ड एन। ये हमारे पास केटाइन बन जाएगा, जबकि यहाँ से हाइड्रोजन रेडिकल निकल जाएगा।
तो एक तो ये पीक इनमें जो करेक्टरिस्टिक है, जो डायग्नोस्टिक पीक है, जिससे हमें नाइट्राइल की जो है वो करेक्टरिस्टिक पीक का पता चलता है, हमें पता चलता है कि ये Nitrogen रखने वाला कंपाउंड नाइट्राइल ही है, वो एक पीक ये वाली होती है by the loss of H. इसके बाद जो हमारे पास नाइट्राइल होते हैं इनमें McLafferty Rearrangemen भी होती है। McLafferty Rearrangemen के लिए जो छोटे से छोटा अल्काइल ग्रुप है वो प्रोपाइल होना चाहिए। जैसे ये हमारे पास सी ट्रिपल बॉन्ड एन है, दिस इज नाइट्राइल, तो इसमें हमारे पास छोटे से छोटा जो अल्काइल ग्रुप है वो प्रोपाइल ग्रुप होना चाहिए, यानी गैमा हाइड्रोजन होना चाहिए। ये आ गया सी एच टू और यहाँ ये एच आ गया। अब ये रेडिकल कैटाइन है तो ये हाइड्रोजन यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा Nitrogen पर, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से आएगा और एक ये जो कार्बन और हाइड्रोजन के दरमियान बॉन्ड है यहाँ से आएगा, यानी ये बन जाएगा एन एच। एच यहाँ पर शिफ्ट हो गया और यहाँ पर अब रह जाएगा पॉजिटिव चार्ज और ये आ जाएगा ट्रिपल बॉन्ड सी। अब ये जो इलेक्ट्रॉन एक यहाँ से बचा है वो यहाँ आएगा और फिर ये जो दो इलेक्ट्रॉन, आपको पता है McLafferty Rearrangemen में जो अल्फा और बीटा कार्बन होता है उनके दरमियान वाला बॉन्ड ब्रेक हो जाता है, यानी यहाँ से एम माइनस ट्वेंटी एट पीक आएगी। अगर हमारे पास प्रोपाइल ग्रुप होगा तो ये इथीन निकलेगी। जैसे जैसे अल्काइल ग्रुप बड़ा होता जाएगा तो वो 14 का फर्क पड़ता जाएगा, यानी अगर यहाँ ब्यूटाइल होता तो फिर यहाँ फोर्टी टू आ जाता, 14 हम ऐड कर देते, इसी तरह 56 आ जाता, जितना अल्काइल ग्रुप बड़ा होता जाता। और ये एक इलेक्ट्रॉन इस सी एच टू पे आ जाएगा, इस तरह हमारे पास इसकी वजह से पीक आएगी। और ये पीक भी McLafferty Rearrangemen की वजह से नाइट्राइल्स में आने वाली ये पीक भी बड़ी करेक्टरिस्टिक पीक होती है। अगर हम इसका मैस देखें, दो कार्बन है, 24 है, Nitrogen 14 होता है, 38 और 3 हाइड्रोजन है, तो ये पीक McLafferty की वजह से 41 पर आती है। ये भी डायग्नोस्टिक या करेक्टरिस्टिक पीक है। ये हमारे पास जो नाइट्राइल होते हैं एलिफेटिक, उनकी यही वाली पीक है, ये यही वाली। अगर हम यहाँ पर ये वाला बॉन्ड शिफ्ट कर दें इस जगह पर और ये डबल बॉन्ड रह जाएगा, यानी यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन हैं, एक इलेक्ट्रॉन इधर भेजें, ये वाला इलेक्ट्रॉन इधर, तो यहाँ डबल बॉन्ड बन जाएगा और ये इलेक्ट्रॉन चले जाएगा Nitrogen पे वापस, यानी Nitrogen पर पॉजिटिव चार्ज और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ जाएगा। तो ये जो 41 पर McLafferty की वजह से एलिफेटिक अमाइंस में जो पीक आती है, that is the characteristic of aliphatic nitriles.
इसके अलावा nitrogen rule वो तो ओबे होगा कि अगर odd number of nitrogen atom है तो जो Molecular ion peak होगी वो भी ऑड मैस वाली होगी। अगर हम स्पेक्ट्रम देख लें, सबसे पहले हमारे पास स्पेक्ट्रम है Hexane nitrile का। हमारे पास टोटल सिक्स कार्बन है। Hexane nitrile या इसको पेंटाइल सायानाइड भी कह सकते हैं, पेंटाइल सायानाइड या Hexane nitrile, चूंकि एक Nitrogen है तो ऑड Nitrogen का मतलब है ऑड इसका मैस आएगा, तो इसकी Molecular ion peak जो है वो 97 पर आ जाएगी। यानी यहाँ पर रेडिकल जो केटाइन बनेगा, जो Molecular ion peak बनेगी वो 97 पर आ जाएगी। अब यहाँ से एक एच निकलेगा, ये ये वाला एच, जैसा कि हमने पहले डिस्कस किया, ये हमारे पास मिथाइल ग्रुप है, मिथाइल के साथ अगर हम तीन सी एच टू ग्रुप लगा दें, टोटल चार है, लेकिन एक का हमने हाइड्रोजन निकालना है सी एच थ्री, तो ये आ जाएगा, ये जो है सी एच रह जाएगा, तो एक यहाँ पर पीक आएगी जो कि हाइड्रोजन जो है उसके निकलने की वजह से आएगी, यानी यहाँ से हाइड्रोजन रेडिकल निकल जाएगा और एक पीक इसकी 96 पे आ जाएगी। तो एक तो अल्काइल जो नाइट्राइल हैं, अल्केन नाइट्राइल, उनमें साइनाइड्स में एक पीक आती है हाइड्रोजन के लॉस की वजह से, और हाइड्रोजन कौन सा निकलता है, अल्फा वाला जो हाइड्रोजन, यानी बिल्कुल जो साइनाइड के साथ वाले कार्बन पे होता है वो वाला यहाँ से एच निकल जाता है और ये पीक आ गई 96 पे, यानी यहाँ पर जो लॉस हुआ है वो एक हाइड्रोजन का लॉस है, ये M माइनस एच, एम जो है वो 97 पे है, ये रेडिकल केटाइन है, रेडिकल केटाइन। इसके अलावा यहाँ पर डिफरेंट फ्रेगमेंट्स आ सकते हैं। डिफरेंट फ्रेगमेंट मींस अगर ये बॉन्ड यहाँ से ब्रेक हो जाए सिंपली इस जगह से, तो ये हमारे पास जो फ्रेगमेंट सेपरेट होगा ये आएगा C H two double bond या सी एच टू रेडिकल, और ये आ जाएगा सी ट्रिपल बॉन्ड एन, और एन पर भी रेडिकल पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो ये जो बॉन्ड आएगा, ये अगर आप इसका मैच चेक करें, दो कार्बन है 24 और ये 14, 38 और 2 40, तो ये 40 पर पीक अपीयर होगी। इसके अलावा चूंकि इसमें अल्काइल ग्रुप प्रोपाइल से बड़ा है तो यहाँ McLafferty Rearrangemen भी होगी। ये हमारे पास कार्बन Nitrogen ट्रिपल बॉन्ड है, यहाँ से गैमा हाइड्रोजन एक, ये आ जाएगा सी एच टू अल्फा, और फिर सी एच टू बीटा, और इसी तरह हमारे पास ये आ जाएगा गैमा, और गैमा वाला एच हमने शिफ्ट करना है और इसके साथ साथ यहाँ पर चूंकि ये टोटल चार सी एच टू और एक मिथाइल ग्रुप है, ये चौथे वाला सी एच टू और ये यहाँ पर आ जाएगा मिथाइल ग्रुप। अब यहाँ पर McLafferty Rearrangemen में क्या होता है, McLafferty Rearrangemen में ये वाला जो H है ये Nitrogen पे शिफ्ट हो जाता है, ये Nitrogen रेडिकल केटाइन है, तो एक इलेक्ट्रॉन इधर से आएगा, एक इधर से आएगा, तो ये बन जाएगा NH और इस तरह से ये, ये टूट के NH बन जाएगा। मैं साथ साथ स्ट्रक्चर बना देता हूँ, ये बन गया NH और यहाँ रह गया पॉजिटिव चार्ज। ये आ जाएगा triple bond, triple bond C है और फिर सी एच टू है। नेक्स्ट क्या होगा, ये जो एक इलेक्ट्रॉन है ये यहाँ पर आएगा और फिर ये वाला बॉन्ड ब्रेक होके इसका एक इलेक्ट्रॉन यहाँ इसके ऊपर फ्री रेडिकल की शक्ल में रह जाएगा, जबकि दूसरा इलेक्ट्रॉन यहाँ पर डबल बॉन्ड बना देगा, यानी अल्कीन यहाँ पर सेपरेट हो जाएगी और ये हमारे पास 41 पर एक पीक आ जाएगी। ये करेक्टरिस्टिक है एलिफेटिक अमाइंस की। एलिफेटिक अमाइंस में एक पीक जो है वो 41 पर आती है ड्यू टू McLafferty Rearrangemen. इसके साथ साथ यहाँ से और भी बहुत ज्यादा पीक्स आ सकती हैं, यानी अगर यहाँ से सिर्फ मैथिल ग्रुप अलहदा हो जाए तो ये 97 में से अगर मैथिल ग्रुप निकाल दें 15 तो ये 82 पर भी पीक आ सकती है। इसी तरह यहाँ से ये पूरा प्रोपाइल ग्रुप माइनस कर दें तो प्रोपाइल का मतलब है 43 पर पीक आ सकती है, और अगर ये 43 है तो ये फिर बाकी वाला जो है ये 54 पर पीक आएगी, यानी अगर यहाँ से ब्रेक कर दें तो ये 54 पर भी पीक आ सकती है। जैसे अल्केन्स में होता था कि सी एच टू के डिफरेंस से पीक्स आती रहती हैं, तो इतनी लंबी चेन हो तो फिर कोई भी क्लास हो उसमें सी एच टू के डिफरेंस में छोटे-छोटे फ्रेगमेंट जरूर आते हैं। तो ये प्रोमिनेंट पीक, एक तो जो करेक्टरिस्टिक जो डायग्नोस्टिक पीक है वो 41 पर आनी है McLafferty Rearrangemen की वजह से, ये फ्रेगमेंट ये एलिफेटिक नाइट्राइल्स में आता है। इसके अलावा एक पीक आती है जो एक हाइड्रोजन के लॉस से आती है, यानी मॉलिक्यूलर मास में से एक कम होगा। इसी तरह अगर हम एरोमेटिक नाइट्राइल्स में देखें, जैसे हमारे पास ये benzonitrile है, बेंजीन सायानाइड है, फिनाइल सायानाइड, इसका मॉलिक्यूलर वेट 103 है। तो इसमें जो, अ, एरोमेटिक नाइट्राइल्स हैं इनमें जो पीक होती है Molecular ion peak, वो काफी स्ट्रॉन्ग और स्टेबल पीक आती है। एलिफेटिक में बहुत वीक होती है, ये ऑब्जर्व ही नहीं होती, लेकिन एरोमेटिक में ये एक अच्छी, अ, इंटेंसिटी वाली, ज्यादा परसेंटेज वाली पीक होती है।
अब यहाँ पर एक पीक तो वैसे आ सकती जैसे हमने पहले देखा कि H के लॉस से आ सकती है, यहाँ से एक H निकल जाए और ये हमारे पास 102 पे पीक आ जाए, एक H के निकलने से 102 पे पीक, यहाँ पर एक H निकल जाए और 102 पे, या फिर पूरा CN group यहाँ से निकल जाए, ये CN। अब CN का मैस कितना होता है, कार्बन का 12 और Nitrogen का 14 है, ये होता है 26। तो अगर हम 103 में से 26 माइनस कर दें तो ये हमारे पास 77 पे पीक आएगी, यानी हमारे पास ये फिनाइल कैटाइन जो है वो बच जाएगा और फिनाइल कैटाइन जो है ये इस तरह से ये इसकी पीक आती है 77 पर। This is due to the loss of CN। इसके साथ साथ जैसा कि हमने अमाइंस में देखा था, यहां से HCN का भी लॉस हो सकता है। अगर इसके साथ साथ H भी निकलेगा, HCN का लॉस भी होगा, यानी एक दफा CN निकल जाए एक दफा H निकल जाए। जैसे मैंने पहले बताया कि Nitriles में Molecular ion peak के साथ एक और पीक भी आती है जो कि H के लॉस से आती है Nitriles में, अमाइंस में। तो ये 102 पे पीक आएगी। तो H निकलने के बाद अगर CN भी निकल जाए, ओवरऑल लॉस यहाँ पर क्या हो जाएगा, HCN का लॉस हो जाएगा। यानी जो हमारे पास 103 है उसमें से HCN जो है उसका मैस माइनस कर देंगे। 103, 103 में से हम माइनस कर देते हैं 27, तो ये पीक आती है 76 पे। तो यहाँ पर 76 पे भी पीक अपीयर होगी। This is due to the loss of HCN, यानी ये आ जाएगा M plus minus, जो Molecular ion peak है ये उसमें से HCN निकला है, तो ये 76 पर पीक आ गई है। इसी तरह 77 पर पीक आई है जब 103 में से सिर्फ CN निकलेगा। पहले हाइड्रोजन निकल के 102 पीक बने और फिर 102 में से CN निकलेगा, तो CN के निकलने से 102 में से CN minus करेंगे, 102 माइनस CN करेंगे तो वो 76 पर पीक आएगी। अब ये 76 या 77 पर पीक आएगी तो इसमें से एसिटाइ एसिटाइलिन निकल सकता है, यानी 26 C2H2 निकलेगा। C2H2 कितना होता है 26। तो अगर हम 77 में से जो ये वाली पीक आई है इसमें से 26 निकाल दें तो 26 निकालने से 51 पर पीक आ सकती है।
या अगर ये 76 वाली पीक आ गई है, ये वाली जिसमें से HCN निकल चुका है, तो उसमें भी आप 76 में से भी आप एसिटाइलीन निकाल सकते हैं 26, तो 50 पर भी पीक आएगी। तो पीक 50 पर भी आ सकती है, इसके साथ साथ यहाँ पर 51 पर भी पीक आ सकती है। 51 पर जब 77 में से एसिटाइलीन निकलेगा और 50 पर जब 76 में से एसिटाइलीन का मॉलिक्यूल यहाँ से निकल जाएगा। तो इस तरह से नाइट्राइल्स में डिफरेंट फ्रेगमेंट्स आते हैं। ये था डियर स्टूडेंट्स हमारा आज का छोटा सा lecture. Thank you very much.